नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी नॉलेज शो में। तो दोस्तों, जो खबर मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही ज्यादा गंभीर है, ध्यान से सुनिएगा। दरअसल हुआ ये कि अब से करीबन एक हफ्ता पहले भारत ने बंगाल की खाड़ी में एक नोटेम वार्निंग जारी करी। अब ये नोटेम वार्निंग क्या होती है? उदाहरण के लिए अगर किसी एरिया के अंदर आप नोटेम वार्निंग जारी करते हैं तो वो एरिया नो फ्लाई जोन घोषित हो जाता है। मतलब उस एरिया में कोई भी प्लेन, चाहे वो मिलिट्री हो, चाहे वो यात्री ढोने वाला सिविलियन हो या फिर माल ढुलाई वाला प्लेन हो, कोई भी उस इलाके से नहीं गुजर सकता। ऐसा मानकर चलिए कि उस इलाके में परिंदा भी पर नहीं मार सकता। ऐसा इसलिए क्योंकि उस इलाके में या तो मिसाइल का टेस्ट होने वाला है या फिर किसी प्रकार के लड़ाकू विमान या फिर ड्रोन का परीक्षण होने जा रहा है। इसीलिए उस इलाके को खतरनाक माना जाता है और वहां से किसी भी प्लेन का गुजरना खतरनाक हो सकता है, इसीलिए वहां पर नो फ्लाई जोन या फिर नोटेम वार्निंग जारी की जाती है। तो खैर, भारत ने ये नोटेम वार्निंग सिर्फ एक दिन की जारी की थी, वो भी तेरह तारीख की, यानी कि कल की। और इसकी सबसे खास बात ये थी कि ये बहुत बड़े एरिया में जारी की गई थी, कम से कम साढ़े तीन हजार किलोमीटर से ज्यादा के एरिया में। एग्जैक्टली बताऊं तो तीन हजार पांच सौ पचास किलोमीटर की इसकी लंबाई थी सिर्फ। और इस नोटेम वार्निंग की लंबाई देखकर ही अंदाजा लगाया जा सकता था कि भारत कोई लॉन्ग रेंज मिसाइल का परीक्षण करने जा रहा है। और अंदाजा यह था कि भारत K-4SLBM का टेस्ट करेगा। दरअसल के फोर हमारी एक सबमरीन लॉन्च बैलिस्टिक मिसाइल है, यानी कि ऐसी बैलिस्टिक मिसाइल जिसे पानी के अंदर मौजूद एक पनडुब्बी से दुश्मन के ऊपर लॉन्च किया जा सके, इसे कहा जाता है एस एल बी एम। और इसकी जो रेंज है करीबन पांच से लेकर साढ़े पांच हजार किलोमीटर है और इसीलिए इसे भारत की सबसे ज्यादा लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइल और सबसे ताकतवर मिसाइल भी कहा जाता है। ताकतवर क्यों, वो मैं आपको एंड में बताऊंगा। तो खैर, कल इसका टेस्ट होना था और उम्मीद की जा रही थी कि शाम तक ये टेस्ट हो जाएगा, हमें भी इस पर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, हम भी वीडियो बना देंगे। लेकिन कल का पूरा दिन चला गया, इस पर कोई भी टेस्ट नहीं हुआ। यहाँ तक कि आज का भी पूरा दिन चला गया, कोई भी टेस्ट नहीं किया गया। क्यों? दरअसल इसके पीछे कारण बताया जा रहा है चाइनीज स्पाई शिप। दरअसल आपको याद होगा कि अब से एक हफ्ता पहले मैंने आपको खबर दी थी कि चीन मालदीव की नजदीकियां बढ़ती जा रही हैं और हाल ही में श्रीलंका ने चीन की जो जासूसी शिप आया करती थी उन्हें अपने देश में आने की मंजूरी समाप्त कर दी है। और इसीलिए चीन पूरे हिंद महासागर में ऐसे देश की खोज कर रहा था जो जासूसी शिप्स को अपने देश में आने दे, और मालदीव वो देश बना। मालदीव ने मंजूरी दी और चीन का ये जासूसी शिप पिछले कई दिनों से मालदीव में मौजूद है। और इसीलिए बताया जा रहा है कि जासूसी के डर से भारत ने शायद ये मिसाइल टेस्ट फिलहाल के लिए रद्द कर दिया है। इसके पीछे दो तर्क दिए जा रहे हैं। पहला तो ये कि अगर अब तक टेस्ट होना होता तो हो चुका होता, और अब तक भारत ने जितने भी नो फ्लाई जोन जारी किए हैं सब में किसी न किसी मिसाइल का टेस्ट किया है। और ये बहुत ही लंबे समय के बाद ऐसा हो रहा है कि भारत ने नो फ्लाई जोन घोषित किया हो और उसमें कोई भी टेस्ट न अंजाम दिया हो। दूसरा तर्क ये है कि ऐसी ही घटना अब से डेढ़ साल पहले घटी थी। आपको याद होगा कि दो हज़ार तेईस की शुरुआत में मैंने आपको खबर दी थी कि भारत ने ऐसे ही नो फ्लाई जोन घोषित किया और उस समय भी हम के फोर मिसाइल का ही टेस्ट करने वाले थे। लेकिन आपको याद होगा कि ऐन वक्त पर चीन ने अपना जासूसी जहाज श्रीलंका भेज दिया था और उस वक्त भारत ने इस टेस्ट को ऐन वक्त पर टाल दिया था। फिर चीन की जब जासूसी शिप चली गई हिंद महासागर से, उसके बाद इसका हमने परीक्षण किया था। यानी कि अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो के फोर मिसाइल के टेस्ट पर चीन अपनी जासूसी शिप हिंद महासागर में जरूर भेजता है और यहाँ पर भी यही पैटर्न फॉलो हुआ है। तो सवाल उठता है कि चीन के फोर मिसाइल टेस्ट के वक्त पर ही इतने जासूसी शिप क्यों भेजता है हिंद महासागर में? तो इसका जवाब यह है कि के फोर भारत की सबसे ताकतवर मिसाइल है। इससे ताकतवर हथियार हमारे पास कुछ भी नहीं है। अग्नि फाइव भी इसके सामने कमतर पड़ती है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि सबसे पहले तो इसकी रेंज अग्नि फाइव से भी ज्यादा है। दूसरी बड़ी बात यह है कि इसे पनडुब्बी से लॉन्च किया जा सकता है, जो इसे सबसे घातक बताती है। दरअसल जो नॉर्मल प्रकार की लैंड बेस्ड मिसाइलें होती हैं जैसे कि अग्नि, ब्रह्मोस, इनको सैटेलाइट से ट्रैक किया जा सकता है कि कोई देश एक जगह से दूसरी जगह ले जा रहा है या फिर कहां पर इनकी डिप्लॉयमेंट हो रही है। लेकिन के फोर को आप पकड़ नहीं सकते, क्यों? वो इसलिए क्योंकि ये एक पनडुब्बी पर तैनात रहती है और इतने बड़े समुद्र में एक पनडुब्बी को खोज पाना ही अपने आप में एक बड़ा महाभारत है। उसके ऊपर लगे एक मिसाइल को तो छोड़ ही दीजिए। और यही कारण है कि चीन इससे सबसे ज्यादा डरता है, क्योंकि अग्नि फाइव हो गई, अग्नि टू हो गई या ब्रह्मोस हो गई, तो जहां जहां भारत ने ये तैनात करके रखी हुई है वहीं वहीं पर ये लोग अपना डिफेंस सिस्टम तैनात करके बचने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन के फोर से बचे तो बचे कैसे, क्योंकि चीन की इतना विशालकाय बॉर्डर है, भारत आसानी से ऐसी जगह ढूंढ सकता है पनडुब्बी की मदद से जहां पर इनका कोई भी डिफेंस सिस्टम मौजूद ना हो। वहां जाकर चुपचाप हम अपनी पनडुब्बी ले जाएंगे और अपनी इन के फोर मिसाइलों को लॉन्च कर देंगे। चीन को पता ही नहीं चलेगा कि कहां से उस पर परमाणु हमला हो गया। इसीलिए चीन इस मिसाइल की सबसे ज्यादा जासूसी करने का इच्छुक है, क्योंकि वो इस मिसाइल का बिहेवियर, इसके बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी जुटाना चाहता है ताकि वो इसके खिलाफ भविष्य में सुरक्षा नीति तैयार कर सके। और मेरे हिसाब से भारत ने ये मिसाइल टेस्ट टालकर बिल्कुल सही किया है, क्योंकि के फोर के ऑलरेडी जितने भी टेस्ट होने थे हो गए, अब इसे हमें तैनात करना है पनडुब्बियों पर, तो कुछ जो आखिरी के टेस्ट बचे हैं वो हमें करने हैं। हम उन्हें कुछ महीने टाल भी सकते हैं, कोई इसमें समस्या वाली बात नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से चीन की इन जासूसी शिप का कोई ना कोई तोड़ तो भारत को निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि अब पानी सर के ऊपर से।